नमस्कार दोस्तों, किसान भाइयों, मैं अभय आपका स्वागत करता हूं Kheti K video में। तो किसान भाइयों, हम कृषि में दो तरह के जल का प्रयोग करते हैं। एक हमारे सतही जल हो गए जो हम तालाब, नदियाँ, नहरें, इनके माध्यम से तो इनका हम सिंचाई में प्रयोग करते हैं। और दूसरा भूमिगत जल जिसमें हम नलकूप अर्थात ट्यूबवेल और दूसरा कुआँ अर्थात openwell, इनके माध्यम से सिंचाई करते हैं। तो जो ट्यूबवेल होता है अर्थात नलकूप, उसमें मोटर हमारे सुरक्षित रहते हैं। समरसियल को हम सीधे अंदर तक डाल देते हैं और वो चारों साइड से पैक होता है, बंद होता है। और लेकिन जो openwell अर्थात कुआँ होता है तो उसमें अपने मोटर को, जो विद्युत मोटर होता है जिसके माध्यम से हम पानी बाहर फेंकते हैं, तो उसको सुरक्षित रखना एक बड़ी चुनौती होता है। तो आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसा जुगाड़ बताएंगे कि आप अपने openwell अर्थात कुआं में किस तरह मोटर को सुरक्षित रख सकते हैं, जो कि हमने वो जुगाड़ अपने कुएं में किया हुआ है। तो इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें और हम आपको वो जुगाड़ दिखाएंगे। और हम आशा भी करते हैं कि हमारे जो किसान भाइयों हैं उनके लिए ये जुगाड़ बहुत ही काम का जुगाड़ होगा। तो चलिए हम वो जुगाड़ आपको दिखाते हैं। तो किसान भाइयों देखिए, ये हमारा कुआं है openwell. तो इसमें हमने आपको बाहर जो हमारे कुएं में इधर कहीं भी आपको मोटर न दिखेगा, सिर्फ वो सामने से आपको मोटर का पाइप एक बड़ा सा होल है, उसी से सिर्फ पाइप बस बाहर निकला हुआ है। और इससे जस्ट सटा हुआ जो हम अपने ज़मीन के लेवल से ऊपर जो दीवार बनाते हैं कुएं के चारों साइड एक गोल गोलाई, तो उससे सटा हुआ हमने एक रूम बनाया हुआ है। इधर देखिए, तो ये एक छोटा सा रूम है, ये हमारे कुएं के जो ऊपरी दीवार है उससे एकदम सटा हुआ है। तो किसान भाइयों, इसमें हम आपको अब आगे दिखाएंगे कि इस रूम का हम क्या किस तरह प्रयोग करते हैं मोटर को सुरक्षित रखने में, क्योंकि जो ये आगे आपको ये होल दिख रही है तो इसमें से सिर्फ पाइप ही बाहर आया हुआ है। आप इससे उस मोटर को बाहर नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि ये होल छोटा सा है, आपको दिख रहा होगा और नज़दीक से मैं दिखाई दे रहा हूँ। इससे मोटर बाहर नहीं निकाला जा सकता है, सिर्फ पाइप बस बाहर निकाल जाए। तो चलिए अब इस रूम के अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं। तो किसान भाइयों देखिए, ये रूम का एंट्री गेट है। तो हम अब इस रूम के गेट से अंदर जब जाते हैं तो यहाँ आपको अंदर में देखिए एक गड्ढा बना हुआ है और ये जो आपको दीवार दिख रही है इसके जस्ट उस साइड कुआँ है और ये रूम के अंदर का हिस्सा है दीवार का। और देखिए इसमें हमने मोटर को इस गड्ढे के अंदर रखा हुआ है और इसका जो निचला वाला पाइप है वो उस साइड कुएँ में है और जो ये बाहर उसका ऊपरी हिस्सा वाला पाइप है तो ये रूम से अंदर आते हुए फिर यहाँ से देखिए ये एक होल हमने बनाया हुआ है, फिर ये उधर रूम से बाहर आपका चला गया है जिसे हम खेत की ओर उसको ले जा सकते हैं। ये देखिए तो किसान भाइयों, इसमें हम अपने हिसाब से गड्ढे को, हमारे जो कुएँ का लेवल, वाटर लेवल कितना रहता है उस हिसाब से हम गड्ढे को कर सकते हैं। तो हमारे वैसे कुएँ में तो वाटर लेवल हाई ही रहता है, तो हम ज़्यादा नहीं, इसमें लगभग तीन चार फीट के करीब ये गड्ढा होगा, उतना ही हमने किया हुआ है इसमें। और इसके अंदर हमने मोटर को रख दिया है और आगे का जो होल आपको दिख रहा होगा तो उससे मोटर बाहर नहीं निकाला जा सकता है। और इस तरह ये मोटर रूम के अंदर ही रहेगा और जो उसका निचला पाइप है वो बस बाहर है। और साथ में अब इस तरह से आप इधर ये देखिए पाइप बाहर है। अब तो मोटर आपका रूम के अंदर है और यहाँ पे अब जैसे ये आपका ये देखिए रूम का गेट है, तो अब हम इस गेट को देखिए यहाँ से बंद करके, तो देखिए किसान भाइयों हमने ये रूम को लॉक कर दिया, अब इसमें ताला लगा दिया। मोटर जो हमारा है वो रूम के अंदर उस गड्ढे में है, उस गड्ढे के निचले हिस्से में, और उसका मोटर का जो आपका बोर्ड कनेक्शन वगैरह है वो भी सब अंदर है। आपने मोटर को स्टार्ट कर दिया या फिर बंद रखा जैसा भी है। और उसके आगे आप देखिए अब इस कुएँ में आपको सिर्फ पाइप बस है। ऐसे में आपने लॉक किया और आप निश्चिंत जाके आप अपने घर में रहिए या कहीं भी रहिए, आपके मोटर को कोई नहीं चोर ना निकाल सकता है ना कोई छू सकता है। तो ये कमाल का जुगाड़ है। तो आप भी अपने कुएँ में इस तरह का जुगाड़ अवश्य बनवाएँ ताकि आपका मोटर हमेशा सुरक्षित रहे, उसे कोई चोरी वोरी ना कर सके। किसान भाइयों, तो आज का हमारा ये जुगाड़ आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में अवश्य बताएँ और हमारे इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जितने भी ऐसे किसान भाई हैं जो कि कुएँ से अपने फसलों की सिंचाई करते हैं तो वो इस जुगाड़ के माध्यम से अपने मोटर को हमेशा सुरक्षित रख सकें। और हमारे चैनल पे नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।